तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सभी बात करेंगे एयर क्राफ कंपेरिजन इंडिया के तिजास MK2 वर्षे साउथ कुरिया के KF21 एयर क्राफ के साइड बाइस साइड कंपेरिजन तो चले वीडियो इस्टार्ट करते बिना कुई देरी के साउथ कुरिया के KF21 एयर क्राफ के लेन 55 फीट है और उसका हाइड 15 फीट है और उसका वीड 36 फीट है और उसका सीट 1 बाइट 2 है वहीं भारत का तिजास MK2 का लेन 47 फीट है और उसका हाइड 15 फीट है तिजास MK2 का वीड 27 फीट है और उसका सीट 1 बाइट 2 है साउथ कुरिया का KF21 का MPT 11008 से केजी है और वहाई भारत का 30 MK2 का MPT 11008 से केजी है साउथ कुरिया का KF21 का फैरी रेंज 29 से किलो मेटर है और वहाई भारत का 30 MK2 का फैरी रेंज 305 किलो मेटर है अब चरहें इन दोनों के बिच इंजीन के कंपारिजन देख लेते तो साउथ कुरिया का KF21 का इंजीन टू इंटू जेनरल इलेक्रिक्टिक्स F414 ड्राइट थ्रस 57.8 किलो न्यूटन आफ्टर बॉनर 97.9 किलो न्यूटन का फैरी रेंट करता है और वहाई भारत का 30 MK2 का इंजन वन गुना जेनरल इलेक्रिक्स F414 ड्राइट थ्रस 98 किलो न्यूटन आप्टर बॉनर 110 किलो न्यूटन का थ्रस प्रोभाइड करता है अब चलिए साउथ कुरिया के KF21 के फिचास देख लेते हैं 10 HP Air-to-Air missile can be carried by it the MBDAM-102-IRIS Delahi Sidewindr M-9-2 Taurus AGM-65 and AGM-84 Air-to-Ground Missile J-DAM and KGGB-Style appreciation guided bomb as well as GBUS अब चलिए बहरत के तिजास MK2 का फिचा से देख लेते हैं तिजास हाज 13 hardpoint hold 6.5 tons of weapon air to air missile, air to surface missile including Brahmos अब चलिए इन दोनों के बिच approach price की comparison देख लेते तो South Korea के KF21 का approach price dollar 65 million है और वहीं भाद का तिजास MK2 का approach price dollar 50 to 55 million है